हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको दिखाने वाला हूं कैसे आप अपने किसी भी लो क्वालिटी की वीडियो को हाई क्वालिटी में कन्वर्ट कर सकते हो। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखना और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो का क्वालिटी बढ़ाने के लिए आपको सिर्फ दो स्टेप करना है एंड आपका वीडियो का क्वालिटी इंक्रीज हो जाएगा। फर्स्ट स्टेप में आपको कैपकट ऐप की ज़रूरत पड़ने वाली है। सो अगर आपके पास एक कैपकट ऐप नहीं है देन इसे आप सर्च वगैरह करके इंस्टॉल कर लेना। एंड कैपकट को यूज़ करने के लिए आपको सबसे पहले किसी वीपीएन से कनेक्ट करना पड़ेगा। तो वीपीएन आपको गूगल प्ले स्टोर में बहुत सारे मिल जाते हैं, वहाँ से कोई भी एक इंस्टॉल करके उसे आप ओपन कर लेना। देन कनेक्ट के ऊपर क्लिक कर देना तो आप चार पाँच सेकंड के अंदर वीपीएन से कनेक्ट हो जाओगे। जैसे कि आप देख सकते हो मैं यहाँ पे सुपर वीपीएन यूज़ कर रहा हूँ, आप भी इसे यूज कर सकते हो। ओके, लाइक इसने कनेक्ट कर दिया। तो सबसे पहले वीपीएन से कनेक्ट हो जाना है। उसके बाद आपको अपने कैपकट को ओपन करना है। कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। देन न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको अपना वीडियो को सेलेक्ट करना है जिसका आप क्वालिटी इंक्रीज करना चाहते हो। मैं यहाँ पे एक गेम प्ले वीडियो सेलेक्ट कर ले रहा हूँ फ्री फायर का एंड उसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो आपका जो वीडियो होगा वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। आप देख सकते हो बिल्कुल एक नॉर्मल सी वीडियो है। ठीक है, अब इस वीडियो की क्वालिटी को हम इंक्रीज़ करने वाले हैं। तो वीडियो का क्वालिटी इंक्रीज़ करने के लिए आपको अपने वीडियो के ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, वीडियो के ऊपर क्लिक कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे ना काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखते हैं जिसमें कि आपको स्क्रॉल करना है एंड स्क्रॉल करके आपको फ़िल्टर पे आ जाना है। ठीक है, फ़िल्टर में आप आओगे तो बहुत सारे आपको फ़िल्टर देखने को मिल जाएंगे। इनमें से कोई एक अच्छा सा फ़िल्टर आप सेलेक्ट कर लेना जो आपके वीडियो की क्वालिटी को इंक्रीज़ कर रहा हो। जैसे कि मैं आपको एक सजेस्ट करता हूँ, यहाँ पे आपको एक एच डी फ़िल्टर देखने को मिलेगा। ठीक है, एच डी डार्क नाम का, इसे आप सेलेक्ट कर लेना। इसे जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे आप देख पाओगे कुछ इस तरह का वीडियो आपका कुछ इस तरह से कन्वर्ट हो जाएगा, जिसमें कि आपका वीडियो का क्वालिटी काफ़ी इन्हेंस हो जाता है। आप यहाँ देख सकते हो। ठीक है, वीडियो का क्वालिटी भी काफ़ी इंक्रीज हो जाता है और आपका वीडियो देखने में भी अच्छा लगता है, मतलब कि कलर ग्रेडिंग भी हो जाता है, जो कि काफ़ी कमाल का है। तो मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ इस वाले फ़िल्टर को आप सेलेक्ट कर सकते हो। बाकी बहुत सारे यहाँ पे फ़िल्टर हैं जो आपको अच्छा लगे उसे आप यूज़ कर लेना। देन आपको एडजस्ट के ऊपर आना है एंड यहाँ पे आपको बेसिक एडजस्टमेंट कर लेना है, जैसे कि कलर वगैरह को एडजस्ट कर लेना। सेचुरेशन के ऊपर जाके आप कलर यहाँ से इंक्रीज या डिक्रीज़ कर सकते हो, तो जितना सही लगता है उतना रख लेना। मैं थोड़ा इंक्रीज़ कर लेता हूँ। उसके बाद लाइट वगैरह अगर आपको इंक्रीज़ करना है तो ब्रिलियंस का आप यूज़ कर सकते हो, इससे लाइट थोड़ा इंक्रीज हो जाएगा।
बट कम ही रखते हैं, ज़्यादा सही लगता है, सिनेमैटिक टाइप का लग रहा है, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे चाहो तो शैडो भी थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देना। इतना कर देने से आप देख सकते हो कुछ इस तरह का वीडियो हमारा कुछ इस तरह में कन्वर्ट हो गया है, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब क्वालिटी को इंक्रीज़ करने के लिए आप यहाँ पे शार्पन के ऊपर आना और इसे थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देना, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ करने की ज़रूरत नहीं है हमें, थोड़ा सा आप इंक्रीज़ कर देना एंड डन कर देना। तो आपका यहाँ पे वीडियो का क्वालिटी काफ़ी इन्हेंस हो जाएगा, आप देख सकते हो, ठीक है। तो इतना कर देना है जिससे कि आपकी वीडियो की क्वालिटी काफ़ी अच्छी हो जाएगी। अब उसके बाद आपको यहाँ पे एक इफेक्ट अप्लाई करना है जिससे कि आपका वीडियो देखने में काफ़ी कमाल का लगेगा। तो इफेक्ट अप्लाई करने के लिए इफेक्ट वाले ऑप्शन के ऊपर आप जाना, उसके बाद वीडियो इफेक्ट के ऊपर आप आ जाना, ठीक है। यहाँ पे आप आओगे देन आपको काफ़ी सारे इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो। और जो इफेक्ट के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ ना, उससे आपका वीडियो का क्वालिटी तो इन्हेंस होगा ही, साथ ही में वीडियो का जो कलर ग्रेडिंग है वो भी काफ़ी कमाल का लगेगा, मतलब कि एक आपको यूनिक क्वालिटी मिलने वाला है, ठीक है। तो जस्ट आप यहाँ पे लेंस के ऊपर क्लिक करना, वो वाला फिल्टर लेंस में है तो आपको लेंस के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको एच डी आर टू का एक ऑप्शन मिल जाएगा या फिर यू बोलो फिल्टर मिल जाएगा, इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसे आप सेलेक्ट करोगे देन आप देख पाओगे आपके वीडियो के ऊपर कुछ इस तरह का एक इफेक्ट अप्लाई हो गया है, जो कि अभी उतना अच्छा नहीं लग रहा है, बट उसे एडजस्ट हम जब करेंगे तो काफ़ी कमाल का लगेगा, ठीक है। तो आपको इसे सेलेक्ट करके जस्ट डन कर देना है। अब इसको थोड़ा बहुत आपको एडजस्ट करना होगा, उसके बाद ये आपकी वीडियो के ऊपर काफ़ी सही लगेगा। तो मैं दिखाता हूँ कैसे एडजस्टमेंट करना है। आपको सिंपली सा एडजस्ट के ऊपर क्लिक कर लेना, देन ग्लो को आप यहाँ से थोड़ा कम कर देना, ठीक है। ज़्यादा ग्लो रखने से ये थोड़ा इस टाइप का लगता है, तो थोड़ा सा हम यहाँ पे ग्लो को कम कर देते हैं थर्टी के आसपास। उसके बाद रेंज को भी आपको थोड़ा ना यहाँ पे कम करना है, मतलब कि फिफ्टी से सिक्सटी के आसपास में एक अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। बाकी आप अपने वीडियो के अकॉर्डिंग देख लेना जैसा आपको सही लगे, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे में आना है और ये जो स्पीड है इसकी हमें बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, तो इसे आप पूरा जीरो कर देना। और ये ब्लर इसकी भी हमें ज़रूरत नहीं है, तो इसे भी आप बिल्कुल जीरो कर देना, ठीक है। ये दो चीज़ों को आपको जीरो कर देना है। देन ये जो एटमॉस्फेयर है इसे आपको यहाँ पे कम करके थोड़ा बहुत रखना है। इससे बेसिकली होता ही है ना कि अगर आप ज़्यादा करोगे तो नीचे में डार्क डार्क हो जाएगा, जैसे कि आप देख पा रहे हो, तो इसलिए इसे हम यहाँ पे कम कर लेते हैं, ओके। अभी जो शार्पन का आपको एक ऑप्शन मिल रहा है, इसकी मदद से आप वीडियो की क्वालिटी इंक्रीज़ कर सकते हो। लाइक इसे यहाँ हम इंक्रीज़ कर रहे हैं तो वीडियो का क्वालिटी भी इंक्रीज़ होते जा रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो। और अगर इसे हम नॉर्मल रख रहे हैं तो नॉर्मल रह रहा है। तो जितना आपको वीडियो का क्वालिटी इंक्रीज़ करना हो उतना आप यहाँ से बढ़ा लेना, जैसे कि मैं इतना रख लेता हूँ। उसके बाद साइज़ वगैरह को भी आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। बस वही है कि ज़्यादा वैल्यूज़ ना रखना, वरना उतना अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। थोड़ा आपको कम कम ही यहाँ पे वैल्यूज़ को रखना है।
एंड अपने वीडियो के अकॉर्डिंग थोड़ा सा देख कर रख लेना, फिर आपको डन कर देना है। तो आप देख सकते हो ये इफेक्ट अप्लाई करने के बाद हमारा जो वीडियो है वो और भी ज़्यादा सही हो गया है एंड देखने में और भी कमाल का लग रहा है। ठीक है, आप देख पा रहे हो क्वालिटी काफ़ी इन्हेंस हो गया है हमारी वीडियो की। अब इस इफेक्ट को आपको पूरा वीडियो के ऊपर अप्लाई कर देना है क्योंकि हम पूरा वीडियो का क्वालिटी इंक्रीज़ करना चाहते हैं। ठीक है, तो पूरा वीडियो के ऊपर अप्लाई कर देना है। उसके बाद आपको अपने वीडियो को एक्सपोर्ट करना है। तो एक्सपोर्ट करने के लिए थाउजेंड एटी के ऊपर क्लिक करना, सभी चीज़ों को मैक्स करके एक्सपोर्ट कर देना एंड सेव टू डिवाइस के ऊपर क्लिक कर देना, आपके डिवाइस में सेव हो जाएगा। तो फर्स्ट स्टेप हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, कैपकट में जितने चीज़ें हमें करनी थी हमने कर लिया। फर्स्ट स्टेप हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब ये एक्सपोर्ट हो जाएगा। उसके बाद में मैं आपको एक और स्टेप दिखाता हूँ जो कि लिटरली काफ़ी इंपॉर्टेंट है एंड बहुत ही कमाल का है। मतलब वो स्टेप आप करोगे ना तो आपका जो वीडियो होगा उसका क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, साथ ही में आपका वीडियो देखने में बिल्कुल प्रोफेशनल लगेगा, मतलब स्मूथ लगेगा। ठीक है, तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे वेट कर लेना है जब तक ये एक्सपोर्ट हो। तो मैं भी यहाँ पे थोड़ा वेट कर लेता हूँ। थोड़ा सा वेट करने के बाद ये एक्सपोर्ट हो चुका है। अब आपको डन के ऊपर क्लिक कर देना है। नाउ सेकेंड स्टेप में आपको विंक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपके पास विंक ऐप नहीं है देन इसे भी आप सर्च वगैरह करके इंस्टॉल कर लेना। उसके बाद आप इसे ओपन करना। ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। नाउ यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन से देखने को मिल जाते हैं जिसमें कि आपको क्वालिटी रिस्टोरेशन जो कि फर्स्ट में ही मिलता है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ट्राई नाउ के ऊपर आप क्लिक कर देना। फिर अभी जो आपका वीडियो एक्सपोर्ट हुआ है कैपकट ऐप से उसे आप सेलेक्ट कर लेना। ठीक है, सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना होगा। एक ऑटोमेटिक प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा जिसमें कि आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है जब तक ये प्रोसेसिंग कंप्लीट होता है। आप यहाँ रुक जाना एंड जब ये प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाएगा देन आप देख पाओगे आपका जो वीडियो का क्वालिटी है वो लिटरली काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाए देन उसके बाद में मैं आपको इसका रिजल्ट भी दिखा देता हूँ। तो प्रोसेसिंग यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है एंड आप देख सकते हो बिफोर की हमारी वीडियो जो कि काफ़ी सही लग रही है, जो कि हमने कैपकट से एडिट किया है। और ये आफ्टर आफ्टर तो यार काफ़ी कमाल का लग रहा है, इसका क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा से बढ़ गया है। एंड अगर आप यहाँ पे स्काई को देखो तो आप नोटिस कर पाओगे स्काई काफ़ी अच्छे से स्मूथ हो गया है, आप देख सकते हो मस्त लग रहा है स्काई भी। और यहाँ पे वीडियो का क्वालिटी भी बढ़ गया। मैं इसे प्ले करके दिखा देता हूँ, ये बिफोर और ये आफ्टर, देख सकते हो कितना मस्त यहाँ पे वीडियो का क्वालिटी बढ़ गया है। लग रहा है जैसे कि कोई popular creator game play video डाला है या फिर उसका गेम प्ले वीडियो है। जैसे कि आपने यूट्यूब पे देखा हो काफ़ी सारे का गेम प्ले वीडियोस काफ़ी हाई क्वालिटी में रहते हैं, बिल्कुल सेम उसी तरह से लग रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से आप यहाँ पे दो स्टेप में अपने वीडियो की क्वालिटी को इंक्रीज़ कर सकते हो। अब इसे अपने डिवाइस में सेव करने के लिए जस्ट सेव के ऊपर क्लिक कर देना।
मैं आपको एक बार ना बिफोर भी दिखा देता हूँ। हमारा हो गया, वीडियो का क्वालिटी इंक्रीज हो गया, ठीक है। होम के ऊपर क्लिक कर दो, कंप्लीट। एंड हाँ, एक चीज़ और, अगर आपको लग रहा है कि नहीं यार ये जो क्वालिटी आया है ना वो भी उतना अच्छा नहीं है, तो आप क्या करो, यहाँ पे क्वालिटी रेस्टोरेशन के ऊपर फिर से आप क्लिक कर दो और यही सेम स्टेप को एक बार आप और करो। ट्राई नाउ के ऊपर जाओ, अभी जो विंक के ऐप से आपने सेव किया है उसे सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट कर दोगे तो जो क्वालिटी इंक्रीज हुआ है उसका भी क्वालिटी इंक्रीज हो जाएगा, मतलब कि और भी ज़्यादा क्वालिटी इंक्रीज होगा। मतलब अगर आपको और इंक्रीज़ करना है तो सिर्फ ये स्टेप को आप यहाँ पे रिपीट करते जाओ, आपका वीडियो का क्वालिटी इंक्रीज होते जाएगा। जब आपको सेटिस्फाई हो जाए तो आप रख देना, मतलब कि स्टॉप कर देना, ठीक है। तो हमें तो फर्स्ट टाइम में ही काफ़ी अच्छा क्वालिटी मिल गया है। सो मैं जस्ट यहाँ बैक कर देता हूँ। मैं आपको यहाँ पे जस्ट बिफोर एंड आफ्टर एक बार दिखा देता हूँ ताकि आपको ये पता चल सके कि हाँ जो मैंने यहाँ पे बताया वो रियली वर्किंग है। तो ये था हमारा नॉर्मल सा वीडियो जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो, लिटरली नॉर्मल ही लग रहा है जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हो, ठीक है। और यहाँ पे ये हमने कैपकट में इसे एडिट किया था, ये वाला देख पा रहे हो, जो कि काफ़ी कमाल का सिनेमैटिक टाइप का लग रहा है, बिल्कुल मस्त लग रहा है। अब उसके बाद जब इसे हमने विंग के ऐप में एडिट किया तो और भी बेहतर हो गया, आप जैसे कि यहाँ देख सकते हो, ठीक है। तो मैंने आपको यहाँ पे प्रूफ भी दिखा दिया एंड सारा स्टेप करके बता दिया कैसे क्या करना है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।